Hello everyone so all the best for your English examination और uh, मैं आप सभी के लिए विश करता हूँ कि आप एकदम अच्छे से अपनी एग्जामिनेशन को यहाँ पर अटेम्प्ट करें और बहुत ही अच्छे मार्क्स आप यहाँ पर लाएँ। एकदम यार कॉन्फिडेंट होकर इंग्लिश के एग्जाम को अटेम्प्ट करना है। जो पेपर है हो सकता है थोड़ा सा लेंदी भी आए तो बिल्कुल वहाँ पर पैनिक नहीं करना है और वो जो शुरू के पंद्रह मिनट है उनको बेस्ट पॉसिबल वे में यूटिलाइज़ करना है। दो तरीके से आप इसका यूटिलाइजेशन कर सकते हो। पहला तो यह है कि जितनी भी वहाँ पर पेपर में चॉइसेस आती है हर एक सेक्शन में, आप उनको पहले ही एलिमिनेट कर लो पढ़ पढ़ के, तो वो पंद्रह मिनट में आप एक ये काम कर सकते हो। या फिर अगर आप अनसीन पैसेज को पढ़ना चाहते हो तो उस पंद्रह मिनट में आप अनसीन पैसेज को पढ़ते हुए सेक्शन ए से स्टार्ट कर सकते हो। तो ये कंप्लीटली अब आप पर डिपेंड करता है कि आप कौन से सेक्शन से स्टार्ट करने वाले हैं। सेक्शन ए से कर रहे हो तो उस पंद्रह मिनट का टाइम आप बिल्कुल अनसीन पैसेज को पढ़ने में बिताइएगा, और अगर सेक्शन सी या बी से कर रहे हो तो फिर पहले से आप चॉइस को एलिमिनेट कर लीजिएगा। एकदम प्रॉपर टाइम मैनेज करके चलना है। शुरू से स्पीड ज़्यादा रखनी है, जिससे क्या होगा कि लास्ट में आपके पास थोड़ा सा टाइम बचता है तो उसमें आप अंडरलाइन कर सकते हैं, कीवर्ड्स को हाईलाइट कर सकते हैं और अपनी कॉपी में एक बार और चेक कर सकते हैं कि कहीं आपने कहीं छोटी मोटी गलती तो नहीं कर दी। तो बिल्कुल एकदम कॉन्फिडेंट होकर जाना है। I am always with you. और uh, बिल्कुल जैसे ही आपका एग्जाम होता है फिर मिलते हैं हम एक बार वापस से यूट्यूब पर, देखते हैं किस तरह का आपका पेपर आया था। So stay confident, all the best, be happy and बिल्कुल अच्छे से आप एग्जाम अटेम्प्ट करके आइएगा। Bye bye.